केसिंग के करीब 15 दिन बाद मश्रूम निकलना शुरू हो जाता है जब मश्रूम की टोपी का आकार 3-4 सेंटीमीटर हो और टोपी पूरी दुरह से बंद हो उसी समय गुमा कर तोड़ लेना चाहिए बिट्टी लगे हिस्से को काट कर अलग कर दें इसे 12 घंटे तक सही अवस्था में रखा जा सकता है अनिता इसे नमक के घोल में उपचारीद करके भंडारीद करें या पैकेट बना कर बाजार भेज दें 100 किलो कमपोष्ट से 15 से 20 किलो मश्रूम प्राप्त होता है भंडारन के लिए 5 दीगरी सेलसियस तापमान और 80 से 90 परतिशत आदरता यानि नमी होनी चाहिए तुडाई के बाद मश्रूम को छेद किये गए पॉलिथीन की धैलियों में एकत्रित करके 200 से 500 ग्राम के पैकेट बना कर बाजार भेज सकते हैं